तो डियर स्टूडेंट्स करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। क्वेश्चन कह रहा है कि आपके पास एक फ़िश है और कितने रीजन तक ही फ़िश बाहर देख सकती है, किस रीजन के बाहर फ़िश को दिखना बंद हो जाएगा। तो होगा कि एक्चुअल में जो रेज होंगी, जो फ़िश को दिखाई देगा, बाहर वाली जो दुनिया दिखाई देगी, वो एक सर्कुलर रीजन तक ही दिखाई देगा। क्योंकि जो रेज होती हैं एक्चुअल में डियर स्टूडेंट्स क्या होती है, रेज अगर ऐसे ट्रेवल करेंगे और क्रिटिकल एंगल पर स्ट्राइक करती हैं तो रेज ग्रेज होने लग जाती है। इसके बाद अगर कोई भी एंगल ऑफ इंसिडेंस होगा तो रेज जो है वो इसी मीडियम में ही रह जाएंगी। अब होगा क्या, जो, जो अंदर यहाँ पे ऑब्जेक्ट प्रेजेंट है हमारे पास, इसी रीजन में हमको जो है हमारा फ़िश है वो यहाँ बाहर देख सकती है। लेकिन अगर हमने यहाँ पे एक डिस्क रख दी तो वैसे ही इस रीजन का तो वैसे ही उसको दिखाई नहीं देता, तो इस रीजन का भी उसको देखने नहीं लगे, देखेगा नहीं तो कुछ भी उसको विजिबल नहीं होगा आउटर रीजन का, राइट। तो यहाँ पे जो ये एंगल बनना चाहिए हमारा, ये वाला एंगल जो बनेगा ये क्रिटिकल एंगल बनेगा, इसलिए ये वाला एंगल भी क्रिटिकल एंगल होगा। तो ये एरिया निकालने के लिए हमको यहाँ पे रेडियस निकालनी पड़ेगी। यहाँ पे आपका ये ग्रेजिंग रे है, तो यहाँ पे हम लगा सकते हैं स्नेल्स लॉ। स्नेल्स लॉ लगा के भी हम ये रिजल्ट फाइंड कर सकते हैं और हमको ये रिजल्ट पता भी है कि साइन ऑफ सी जो होता है क्रिटिकल एंगल वो वन बाई म्यू के बराबर होता है। <clears throat> मुझे टैन ऑफ सी चाहिए, तो क्योंकि sine C one by mu है, ये क्या हो जाएगा परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, ये परपेंडिकुलर ये हाइपोटेन्यूज, तो सी ये एंगल हो गया, परपेंडिकुलर और ये हाइपोटेन्यूज हो गया, तो ये बेस आपके पास हो जाएगा under root mu square minus one Pythagoras theorem से। तो टेन सी आपके पास आ जाएगा perpendicular upon base, this is your perpendicular, this is your base, तो ये टेन सी की वैल्यू आ गई। और इस ट्राइंगल से आप टेन सी की वैल्यू निकाल सकते हो। टेन सी होगा आपका परपेंडिकुलर, सॉरी हाँ yes, this is perpendicular R upon base, ये आपका बेस हो जाएगा जो डी है। तो टेन सी की दो वैल्यूज़ आ गई आपके पास, इन दोनों को इक्वेट कर देंगे। आर की वैल्यू चाहिए तो आर आ जाएगा D upon mu under root mu square minus one, तो एरिया हो जाएगा पाई, ये पूरा आर है इसका स्क्वायर कर देंगे, पाई आर स्क्वायर, ये आपका एरिया आ जाएगा।